हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं ममता। ममता किचन में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए बनाने जा रही हूं शाही पनीर की रेसिपी। शाही पनीर पनीर की एक बहुत ही फेमस और डिलीशियस रेसिपी है। शाही पनीर को ज़्यादातर लोग ढाबे और रेस्टोरेंट के खाना पसंद करते हैं, लेकिन इसे घर पर भी बहुत ही आसानी से बनाया जा सकता है। ये शाही पनीर की सब्ज़ी बहुत ही क्रीमी और टेस्टी होती है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं ये टेस्टी शाही पनीर की सब्ज़ी बनाना। सबसे पहले हम यहाँ एक कढ़ाई गरम कर लेंगे और इसमें डाल देंगे वन टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल। अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप काजू। क्योंकि ये शाही पनीर है तो काजू डालना तो बनता ही है। काजू शाही पनीर में बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। इसे हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। काजू को रोस्ट कर लिया है, इसे लगभग एक मिनट तक भूना है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे मैंने मोटा ही काटा है। साथ ही डाल देंगे दस से पंद्रह कलियाँ लहसुन की और एक इंच अदरक का टुकड़ा, जिसे मैंने पील कर लिया है। इन सबको हम दो मिनट तक लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। दो मिनट हो गए हैं, प्याज को हमने हल्का भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून नमक। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक से जो टमाटर हैं वो बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। इसे हमें दो मिनट तक ढककर लो मीडियम फ्लेम पर पका लेना है, जिससे सभी इंग्रेडिएंट्स अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। दो मिनट हो गए हैं, सभी चीज़ें बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब ये मिश्रण ठंडा हो गया है, इसे हम ग्राइंडर में डाल लेते हैं।
और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। और पीसते वक्त इसमें हम पानी का इस्तेमाल करेंगे। आप चाहें तो पानी की जगह दही का भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, ये पेस्ट मैंने तैयार कर लिया है। इसमें मैंने हाफ कप पानी का यूज़ किया है। यहाँ हम दोबारा एक कढ़ाई ले लेते हैं और इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच घी। घी गरम हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे खड़े मसाले, दो लौंग, एक बड़ी इलायची, दो छोटे टुकड़े दालचीनी के, सात से आठ काली मिर्च, एक तेज़पत्ता जिसे हम दो टुकड़ों में तोड़कर डालेंगे। इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे देगी मिर्च। इससे सब्जी में एक अच्छा फ्लेवर और कलर आ जाता है। साथ ही डाल देंगे पेस्ट जो हमने पीसकर तैयार किया था। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही डाल देंगे आधा चम्मच किचन किंग मसाला। आप इसकी जगह गरम मसाला भी डाल सकते हैं। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे फ्लेम को हमें मीडियम रखना है। अब हम इस पेस्ट को दो मिनट तक ढककर लो मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। दो मिनट हो गए हैं, लिड को हम हटा देंगे। ये देखिए, सभी मसाले अच्छे से भुन गए हैं। मसालों ने तेल भी छोड़ दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे फ्रेश दूध की मलाई। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
दूध की मलाई सभी के घर में आसानी से मिल जाती है। अब हम इसमें डाल देंगे पनीर। पनीर को मैंने मीडियम साइज़ में काटा है, आप चाहें तो बड़े या छोटे, जैसे आपको पसंद है आप काट सकते हैं। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे दो से तीन मिनट के लिए ढककर मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। दो मिनट हो गए हैं, लिड को हटा लेते हैं। वाव, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है सब्जी में। अब हम इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी, जिससे बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल फ्लेवर आ जाएगा। ये देखिए, लग रही है ना बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। ये शाही पनीर की सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे। अब हम शाही पनीर को सर्विंग बोल में निकाल लेंगे। तो दोस्तों, देखा आपने शाही पनीर बनाना कितना आसान है। आप इस रेसिपी को अपने घर पर ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगी। इस टेस्टी और क्रीमी शाही पनीर को खाने के बाद आप रेस्टोरेंट के शाही पनीर को तो भूल ही जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे बाउल में निकाल लिया है। आप इसे बनाइए, खाइए और अपना अनुभव मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।